यह वीडियो दोस्तों जो आप अभी देख रहे हैं वे सबजी और फसलो का है जो की बे मौसम बारिस के चलते पूरा चौपट हो गया है बता दे कि 22 साल के अंतिम सब्ता में हुई बारिस के नुकसान से अभी किसान उबरे भी नहीं थे कि आचाना हुई नए साल के पहले सब्ता की बे मौसम बारिस पर ही किसानों पर आफ़त बनकर तूट पड़ी है किसानों की सबजी और रवी फसल दोनों ही तबाह हो गई है द्रसर सही माइने में कहा जाये तो किसान ही पूरी तरह से तबाह हो गए है दिम होसाम बारिज के चलते फशलों को हुए भारी नुकसान से किसानों के माथे पर अब चिंता की लकीरे चाही हुई है अब बरती संक्रमन से लेकर के लोगडों तक की हर समस्र से लणे की जहोजद में अब सबजियों और फशलों की भी बरबादी किसानों को तोड़ कर रग दी है बता दे कि टमाटर पपिता मिर्ज की सबजियों को भारी नुकसान तो हुआ ही साथ ही चना मसूर रहर तिवरा की भी फसले भी चौपट हो गई है अब ऐसे में किसान आखिर करे तो क्या करे क्योंकि धानों की भी भारी नुकसान हुई है वैसे दोस्तों आपका क्या ख्याल है कि इस बे मौसम बारिस के चलते की सानों को हो रहन उसकान को लेकर के आप हमें कोमेंट करे के जरूर बताएगा कि सरकार को इस पर कुछ मुआजा देना चाहिए या नहीं और हाँ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एन शेयर करना न भूलेगा साथ ही अगर आप हमाई चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा